दुनिया ने ये तस्वीर जरूर देखी जब इवई के राश्पती अपना भाशन खत्म करने के बाद जैसे ही स्टेज से उत्रे पिये मोदी तुरंत कुरसी छोड़ कर खड़े हो गए और उन्हें छोड़ने के लिए बाहर तक गए लेकिन बाहर की तस्वीर किसी जरे नहीं देखी अब हम आपको दिखाते हैं कि बाहर दोनों धीद नेताओं के बीच कैसा उस वक्त माहौल रहा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी और इवई के राश्पती एक साथ बाहर गए खुद प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी उन्हें सी ओफ करने के लिए बाहर तक गए उनके साथ गुजरात के तमाम बड़े नेता और गुजरात के मुख्यमंत्र भी मौजूद थे लेकिन जब इवई के राश्पती गाड़ी में बैठ गए तो कुछ इस अंदाज में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने अपने दोस्त को विदा किया ये तस्वीर सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायल हो रही और लोग इसे अपने अपने तरह से डिकोड कर रहे हैं लेकिन आए भारत और इवई के लिहाज से इस तस्वीर को डिकोड करने की कोशिश करते हैं इस तस्वीर में इवई के राश्पती गाड़ी के भीतर बैठे हैं और बाहर प्रुधानमंत्री निर्णमोदी दोनों हाथ जोड़कर उनका अभिवादन कर रहे हैं और गाड़ी के भीतर से इवई के राश्पती हाथ हिलाकर उनका अभिवादन कर रहे हैं ऐसे में इस फोटो को कुछ इमेरती लोगों ने ट्वीड किया और लिखा कि देखिये हमारे रिष्टे कितने मजबूत हैं वाइवरेंट गुजरात में हमारा गर्म जोशी के साथ सुलागत और कुछ इस तरह का प्यार भारत ने दिया इसे इमेरती कभी भूल नहीं पाएंगे शुक्रियारा करते हुए इस खास फोटो को लेकर इमेरती लोगों ने ट्वीड किया है और अब इस फोटो को लेकर बहुत जादा चर्चा भी है कुछ लोग ये भी कहह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेनर मोदी युवई के राश्पती के सामने नत मस्तक हो गए लेकिन कुछ लोग इसे दोनों धी देशों के बीच के दोस्ती के बारे में बात कर रहे हैं कुछ लोग इसे दोस्ती के तौर पर देख रहे हैं तो कुछ लोग इसे ईवय के राष्पती के सामने नतमस्तक होती हुई तस्वीर के तौर पर इसे देख रहे हैं। लेकिन मेज़ॉर्टी इस बात को मान रही है कि ये दोनों देशों के बीच के संबंध और दोनों नेताओं की दोस्ती को दर्शाता है किस तरह से प्यार और आदर संबान से पिये मोदी ने अपने दोस्त को विदा किया। अपने दोस्त को विदा करना और वो खुद बाहर तक गारी तक छोड़ने खुद गए और जब वो योई के राश्पती को बाहर गारी तक छोड़ने गए ये तस्वीर तब की है और ये तस्वीर सोशल मेडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है। बुरो रिपोर्ट भारत तक कर दोड़ने खुदित करदा है।